Tech with Vishal YouTube channel देखने वाले सभी दर्शकों दोस्तों को सद्दाम हुसैन का प्यार भरा नमस्कार। तो मैं सद्दाम हुसैन लेकर आया हूँ tech news programme smart technology. तो दोस्तों, टेक न्यूज़ में हम जानेंगे चैट g.p.t ने कैसे मदद किया एक ब्लाइंड व्यक्ति की। इसके अलावा ओपन एआई के बारे में जानेंगे और जानेंगे एआई के महत्व के बारे में। तो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, एआई जैसे कि बहुत फ़ायदे, मतलब हमारे लिए बहुत एक वरदान साबित हुई है रोज़मर्रा के कामकाज में। सभी के लिए जो दृष्टिबाधित हैं, जो सुन नहीं सकते, उनके लिए, जिनको सीखने समझने की आवश्यकता है मगर सीखने समझने में किसी वजह से कोई दिक्कत आ रही है, तो एआई हर तरह से हमारी बहुत मदद करता है। तो सबसे पहले हम चाट g.p.t के बारे में जानते हैं। चाट g.p.t आप सभी यूज करते हैं, तो ये कैसे एक ब्लाइंड व्यक्ति की मदद की जो जापान के हैं। तो शुरू करते हैं। चाट g.p.t की मदद से दृष्टिबाधित युवक पहुंच गया स्टेडियम, यानी स्टेडियम जाने में कैसे मदद की ये हम जानते हैं। तो हमारे सवालों के जवाब देने वाला चाट g.p.t अब दृष्टिबाधितों को मंजिल तक पहुंचा रहा है। हाल ही में एक परीक्षण के बाद जापान के 26 वर्षीय दृष्टिबाधित गेमर, जो दृष्टिबाधित गेमर है और इनका नाम है माशिरो, उम्मीद से भरे हैं। तो ये उम्मीद से भरे हैं माशिरो। माशिरो ने पैरा स्पोर्ट्स के लिए स्टेडियम तक पहुंचने के लिए एआई चैटबॉट का इस्तेमाल किया और इसके निर्देशों पर अकेले पहुंच गया। तो इसके जो चैटबॉट के जो निर्देश होते हैं उसके मतलब उसके सहारे पहुंच गया स्टेडियम तक। अब तक वह इसके लिए किसी साथी पर निर्भर रहता था। माशिरो खुश है क्योंकि वह बिना किसी की मदद के अकेले घूम सकता है। माशिरो को एक जो बीमारी है दोस्तों, माशिरो को एक बीमारी है, तो माइक्रोफथाल्मोस बीमारी नामक बीमारी है इन्हें, और वह जन्म से ही दृष्टिबाधित हैं। हालांकि स्पोर्ट्स फाइटर खेल में वह दुश्मनों को हरा देता है। तो ये स्पोर्ट्समैन है। तब ये कैसे पहुँचा स्टेडियम, ये हम आगे जानते हैं। तो ये तो बात हुई दोस्तों कि स्टेडियम तक पहुँचने में कैसे चाट g.p.t ने मदद की। तो एआई जैसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत उपयोगी होती है और हमारे काम भी आते हैं। तो अब अगली न्यूज़ है दोस्तों, अगली न्यूज़ है ओपन एआई ने लॉन्च किया चाट g.p.t फोर। इसी साल अमेरिकी कंपनी ओपन एआई ने chat g.p.t four AI model launch किया है। जीपीटी चार की खास बात यह है कि यह कई भाषाओं में दिए गए टेक्स्ट, आवाज़ और तस्वीरों के निर्देशों को समझ सकता है, यानी कई भाषाओं को समझ सकता है। हो सकता है भारतीय भाषाएँ भी हो। गूगल के जेमिनाई जैसा यह जनरेटिव गैजेट तेज़ी से बढ़ते क्षेत्र का हिस्सा है, यानी जेमिनाई जैसा ही ये है दोस्तों ये ऐप, जो कि विशेषज्ञों के हिसाब से शिक्षा, रोजगार और रोज़मर्रा के कामकाज को आसान कर सकता है, यानी रोज़मर्रा के कामकाज को आसान कर सकता है। दृष्टिबाधित के लिए भी एक उपयोगी है एआई, कई तरह से मददगार एआई। अब इसके बारे में हम जानते हैं, ये अगली न्यूज़ है, कई तरह से मददगार है एआई। तो कैसे कैसे, अब इसमें सभी तरह से जो दिव्यांग है, हर तरह के लोग के बारे में हम जानेंगे, हर तरह के व्यक्ति के बारे में। तो जिन लोगों को सुनने में तकलीफ़ होती है वह AI switch to text feature का उपयोग कर सकता है। जिन लोगों की समझने की, सीखने की क्षमता कम है उनके लिए चैटबॉट रिज्यूम तैयार कर सकता है, यानी जिनको सीखने की क्षमता जिनके अंदर कम है मगर सीखना चाहते हैं तो रिज्यूम तैयार करता है। दृष्टिबाधित लोगों के लिए सिंग एआई, इनविजन एआई और टैप टैप सी जैसे फीचर्स उपलब्ध हैं जो किसी भी तस्वीर को देखकर बता सकते हैं कि उनमें क्या-क्या दिख रहा है। तो ये सभी जो एआई तकनीक है, सिंग एआई, इनविजन एआई, इनका तो हम प्रयोग करते हैं दोस्तों। तो अब हम जानते हैं कि आगे का सफ़र इनका कैसा रहा माशिरो के बारे में। तो माशिरो कैसे पहुँचा मंजिल तक, इसके बारे में जानते हैं। तो माशिरो कैसे पहुँचा? छड़ी के सहारे माशिरो चाट g.p.t से रास्ते के निर्देश पूछता रहा। माशिरो ने एक कान में ईयरपीस लगाया और दूसरे कान से गाड़ियों की आवाज़ सुनता रहा। माशिरो ने चाट g.p.t से कहा कि मैं दृष्टिबाधित हूँ, इसलिए मुझे दृष्टिबाधित लोगों के हिसाब से जानकारी दे। चाट g.p.t ने कहा, हाँ ज़रूर। जैसे जैसे आप स्टेडियम के आसपास पहुँचेंगे, आपको शोर शराबा और गतिविधियों की आवाज़ ज़ोर से सुनाने लगेगी। आम लोगों को इस जिस रास्ते से स्टेडियम पहुँचने में 20 मिनट का समय लगता है, जबकि माशिरों को चार गुना अधिक समय लगा। तो दोस्तों, ये एक अच्छा सिस्टम जैसे रहा कि जैसे एक कान में ईयरपीस जैसे हम लगा लें तो ऐसा हुआ कि स्टेडियम के तरह क्या पता महसूस हुआ होगा, जैसे उस तरह की आवाज़ आने लगी होगी जैसे जैसे स्टेडियम नज़दीक आने लगी होगी। बाकी एआई अभी न्यू तकनीक है तो थोड़ा सा जैसे कि समय ज़्यादा लगा। तो अब जानते हैं कि एआई के बारे में अब लोगों की अलग-अलग मतलब ज़रूरतों को कैसे पूरा करता है। तो एआई लोगों के अलग-अलग ज़रूरतों के हिसाब से काम करता है और यह उन उत्पादों और तकनीकों से बेहतर है जो हर किसी के लिए एक जैसे ही काम करते हैं। तो अभी तक जो तकनीक थी दोस्तों, ये सभी के लिए एक जैसे काम करते थे, मगर एआई है कि अलग-अलग ज़रूरत के हिसाब से अलग-अलग लोगों के हिसाब से काम करती है। एआई में बहुत अधिक क्षमता है। मुझे लगता है कि इससे बहुत से लोग सशक्त बनेंगे। तो ऐसा जो इन जो स्रोत है इन्हें ऐसा लगता है जो इन्होंने लिखा है, और हमें हम सबको ऐसा लगता है, और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा मिलेगा। तो ये दोस्तों इन इनके लेखक जो थे एआई के बारे में जिन्होंने लिखा था, ये है professor Young Young Jun Cho, Young Jun Cho और यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन, इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। तो दोस्तों ये तो थी आज की tech news series smart technology. तो ये टेक न्यूज़ सीरीज मैं पहली बार लेकर आया, तो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए। और इसके अलावा इसी तरह से उपयोगी वीडियो पाने के लिए tech with Vishal YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो इससे पहले विशाल भाई टेक न्यूज़ सीरीज़ लेकर आते रहे हैं, तो ये टेक न्यूज़ सीरीज़ पहली बार मैं लेकर आया हूँ। समय समय पे मैं टेक न्यूज़ सीरीज़ लेकर आता रहूँगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिएगा ताकि सभी दृष्टिबाधित समाज तक इस न्यूज़ से कुछ ना कुछ लाभ मिल सके। और तो दोस्तों मिलूंगा जल्द अगली सेगमेंट अगली वीडियो में इसी चैनल पे जिसका नाम है टेक विद विशाल। तब तक के लिए शुक्रिया।